Hello everyone, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ डिटेल रिव्यू शेयर करने वाली हूँ about Mamaearth recently launch coco bamboo sheet mask review. तो इसके बारे में अगर आप इंटरेस्टेड हो then keep on watching the full video and channel को सब्सक्राइब कर लीजिए नीचे के लाल सब्सक्राइब बटन को हिट करके और बेल बटन को भी हिट कर दीजिए फॉर न्यू वीडियो नोटिफिकेशन। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। Mamaearth recently launch their bamboo sheet mask range and उन्होंने टोटल एट वेरिएंट में ये शीट मास्क लॉन्च किए थे। उनमें से मैंने ना राइस वाटर वाला जो शीट मास्क है उसकी रिव्यू शेयर कर चुकी हूँ, तो मैं लिंक ऐड कर दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप जरूर चेक कीजिए वो वाला वीडियो। आज मैं आपके साथ ये कोको शीट मास्क का डिटेल रिव्यू शेयर करने वाली हूँ अबाउट it's packaging, इसे आपको अप्लाई कैसे करना है and what is the price and quantity. तो चलिए इसकी पैकेजिंग को चेक कर लेते हैं। अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हो इसकी पैकेजिंग ऐसे एक पाउच पैक में आ रहा है। इसके पीछे हर एक इंग्रेडिएंट लिस्ट और डिटेल इंफॉर्मेशन मेंशन है जो मुझे काफी अच्छा लगा है, जो पैकेजिंग में होना चाहिए। तो Packaging wise it's five on five and इसकी क्वांटिटी की अगर बात की जाए तो ईच आपको पैकेट में पच्चीस ग्राम ऑफ सेरम मिल रहा है, तो काफी अच्छा खासा क्वांटिटी आपको मिल जा रहा है।
And also guys, these are India's first bamboo made sheet mask and आप देख ही सकते हो ये पैराबिन सिलिकॉन फ्री है, डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड है and suits for all skin type. Also ये आपको नाइन डेज तक सेरम हाइड्रेशन प्रोवाइड करती है which is very good. And मैं ज़रूर एक्सपीरियंस शेयर करूँगी कि कितने दिन तक हाइड्रेशन आपको एक्चुअली में प्रोवाइड करती है वो।
प्राइस की अगर बात की जाए तो आपको ऐसे डुअल पैक में ये मिल जाएगा एंड ईच करके प्राइस है वन फोर्टी नाइन रुपीज़, तो दोनों का हुआ टू नाइन्टी एट रुपीज़। मैं लिंक ऐड कर दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहाँ से आप चेक भी कर सकते हो, तो do check it out. And Mamaearth के प्रोडक्ट तो आप जानती हो कि मेड इन इंडिया ब्रांड है एंड इनके हर एक प्रोडक्ट पैराबिन फ्री है, डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड है एंड ये sheet mask all skin types के लिए है, तो सभी इसे यूज कर सकते हैं।
एंड अभी आप देख ही सकते हो कि ये क्रुएल्टी फ्री है, यानी कि एनिमल के ऊपर टेस्टेड नहीं है। ऑल्सो मेड इन इंडिया है एंड ये जितने भी प्लास्टिक यूज़ करते हैं पैकेजिंग के लिए उनसे ज़्यादा ये रिसाइकल करते हैं, which is the plus point of this brand. So yeah
And cocoa is full of antioxidant, तो आपकी स्किन में ना ब्लड सर्कुलेशन को काफ़ी अच्छी तरीके से करने में हेल्प करती है एंड स्किन की कोलाजन प्रोडक्शन को भी बहुत ही अच्छी तरीके से इंक्रीज करती है। सो या कोको स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है एंड आपकी स्किन में हेल्दी ग्लो ऐड करने में हेल्प करती है। तो चलिए अब इसकी इंग्रेडिएंट लिस्ट को चेक कर लेते हैं। पैकेजिंग के पीछे बहुत ही अच्छी तरीके से डिटेल इंग्रेडिएंट लिस्ट मेंशन किया गया है, जो भी आप स्क्रीन पर देख सकते हो।
सो इन शीट मास्क के मेन की इंग्रेडिएंट है कॉफ़ी एंड कोकोआ एक्सट्रैक्ट, जो आपकी स्किन को तो ब्राइट एंड ग्लोइंग करने में हेल्प करती ही है, उसके साथ ही आपकी स्किन की antioxidant and collagen level को भी बूस्ट करती है।
इसके अलावा इसमें नियासिनामाइड सेरम है जो आपकी स्किन में कोई भी तरह का पिंपल या फिर एक्ने को रिड्यूस करने में हेल्प करती है। इसके अलावा भी काफ़ी सारे इंग्रेडिएंट्स है जो आप स्क्रीन पर देख सकते हो। And this sheet mask is absolutely fragrance free and alcohol free.
और पैकेजिंग के पीछे ना डायरेक्शन भी दिया हुआ है काफ़ी अच्छी तरीके से।
यहाँ पे टोटल फाइव स्टेप्स है एंड फर्स्ट स्टेप है क्लेंस, यानी कि कोई भी फेस वॉश यूज़ करके आप आपकी फेस को क्लेंस कर लीजिए, क्लीन कर लीजिए। Then इसे आप अप्लाई कीजिए, फिफ्टीन मिनट्स के लिए छोड़ दीजिए आपकी स्किन के ऊपर अब्जॉर्ब होने के लिए सेरम को। Then इसे रिमूव कीजिए एंड एक्स्ट्रा सेरम जो भी लगा हुआ है उसे मसाज कर लीजिए with your finger tips and you are done. So yeah.
चलिए मैं आपको इसे अप्लाई कैसे करना है वो डेमो में शेयर करती हूँ। तो गाइस मैंने मेकअप रिमूव कर लिया है एंड काफ़ी अच्छी तरीके से मैंने फेस को क्लीन कर लिया है, क्लेंस कर लिया है। अभी चलिए इसे अप्लाई कर लेते हैं। देख सकते हो इसे मैंने अनफोल्ड कर लिया है। अभी फोरहेड से ना इसे लगाना आप स्टार्ट कीजिए। ये अच्छा क्वांटिटी में इसमें सीरम दिया हुआ है तो देख ही सकते हो हाथ में पूरा लग गया है। सो इसे आप नेक पे अप्लाई कर सकते हो। तो या मैंने इसे अप्लाई कर लिया है। अभी चलिए फिफ्टीन मिनट्स के बाद मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि इसका रिजल्ट कितना अच्छा आया है। तो चलिए फिफ्टीन मिनट्स के बाद मिलते हैं। सो फिफ्टीन मिनट्स हो चुका है। अभी चलिए देखते हैं रिजल्ट कैसा आया है एंड इसे ना रिमूव करते हैं। सो, देख ही सकते हो सीरम अभी तक एब्जॉर्ब नहीं हुआ है। अभी जो एक्स्ट्रा सीरम मेरे फेस के ऊपर लगा हुआ है ना, इसे बिल्कुल आप फिंगर टिप से ऐसे मसाज करते हुए स्किन पे एब्जॉर्ब करवा दो। सो, हाँ, काफ़ी अच्छा रिजल्ट आया है एंड I can feel कि मेरा स्किन बहुत ही ज़्यादा हाइड्रेटेड एंड ग्लोइंग लग रहा है। कमेंट डाउन बिलो कितना ज़्यादा डिफरेंस आपको दिख रहा है एंड I can feel कि बहुत ही ज़्यादा स्किन है इंस्टेंटली ग्लोइंग कर दिया है इसने। सो, या काफ़ी अच्छा खासा ब्राइटनेस एंड ग्लोइंग दिख रहा है। गाइस आपने देखा ना कितनी इजीली इसे आप ट्राई कर सकते हो एंड अप्लाई करने के बाद कितना अच्छा एक हेल्दी ग्लो आता है स्किन पे। काफ़ी अच्छा शीट मास्क है, you can definitely try it out. आज की इस वीडियो में मैंने ये कोको शीट मास्क के बारे में डिटेल रिव्यू आपके साथ शेयर किया है। Hope you like it. अगर अच्छा लगे then make sure आप एक लाइक कर देना एंड इसे शेयर भी कर सकते हो with your friends and families. ऐसे नए नए वीडियोस को देखने के लिए make sure you subscribe to my channel and bell button को भी हिट कर देना ताकि आपके पास नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पहुंच सके एंड आप कोई भी वीडियो मिस ना कर पाओ। तो चलिए आज का वीडियो बस इतना ही था, फिर मिलते हैं नए वीडियो में। Thanks for watching, bye.